Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कल शाम से एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है जिसको लेकर बहुत से लोगों में कंफ्यूजन हो गया है। देखिए UPI ट्रांजैक्शन, जैसा कि हम सबको पता है कि आज के डेट में आप कोई भी UPI ट्रांजैक्शन करते हो, कितने का भी करते हो, मतलब लिमिट तक, तो उसके ऊपर आपको कोई भी फी चार्ज नहीं किया जाता। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि जो बैंक्स होते हैं वो आपस में जो ट्रांजैक्शन फी है उसको एक्सचेंज करते हैं, लेकिन कस्टमर को अभी तक कोई भी फी नहीं पे करना पड़ता। लेकिन कल ये जो खबर आई है, merchant transactions using PPI on UPI over rupees two thousand will be charged at one point one percent from first April. First April से 2000 से ऊपर का ट्रांजैक्शन करने पर, PPI के माध्यम से UPI पर करने पर, वहां पर आपको 1.1% का चार्ज लगेगा। तो ये एग्जैक्टली है क्या, इसका मतलब क्या हुआ, ये PPI का मतलब क्या होता है, इन सभी चीजों का जो डाउट्स हैं वो सब कुछ मैं आपके सॉल्व करूंगा। काफी कुछ जानने को है इस वीडियो में, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अभी 3 दिन के लिए आज से लेकर थर्टी फर्स्ट तक, परसों तक हमारा एक सेल चल रहा है सुपर लर्निंग डेज का, जहां पर आप यूपीएससी से जुड़े जितने भी कोर्सेज हैं, बैचेज हैं, उसको अवेल कर सकते हैं। जैसे 2024 का बैच है दोस्तों, यहां पर प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाएगी बहुत ही कम रेट पर। और इसके अंदर खास बात यह है कि अगर 2024 में आपका प्रीलिम्स क्रैक होता है तो फ्री में आपको स्टडी आईक्यू के हेडक्वार्टर बुलाया जाएगा, रहने की सुविधा, खाने की सुविधा और मेन्स की पूरी प्रिपरेशन, जो प्रीलिम्स के बाद जो मेन्स का पूरा प्रिपरेशन होता है वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दिया जाएगा। सोच के देखिए, ये सभी कोर्सेज को अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक दिया है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव, ताकि कोई भी कोर्स आप लेना चाहो, ईपीएफओ हो गया 2025 का batch, just use this code और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए, National Payment Corporation of India, जैसा कि आपको पता होगा, बहुत सारे जो हमारे ट्रांजैक्शंस होते हैं, बहुत सारे जो फाइनेंस से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस होते हैं, उन सब की जिम्मेदारी NPCI के ऊपर है। इन्होंने यहां पर जो सर्कुलर है वो जारी किया। एक्चुअली क्या है ना कि ये सर्कुलर 24 मार्च का है, लेकिन इसके बारे में कल ही यहां पर पता चला और अचानक से यहां पर चर्चा होने लग गई कि आखिरकार यहां पर किया क्या जा रहा है। देखिए, NPCI ने यह सजेस्ट किया है कि prepaid payment instrument fee on merchant transactions on UPI, unified payment interface. I am sure कि अभी तक आप में से बहुत से लोग इसको समझ नहीं पा रहे होंगे। तो सबसे पहले तो आपको समझना है कि ये PPI का मतलब क्या होता है। देखो, इसका नाम क्या है, Prepaid Payment इंस्ट्रूमेंट, मतलब कि एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो कि आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं जिससे, जिसमें ऑलरेडी पैसा डला हुआ है। फॉर एग्जांपल, सबसे बड़ा एग्जांपल हम सबको पता है Paytm का जो वॉलेट होता है, Paytm का वॉलेट, जैसे Paytm ऐप आप खोलते हो, Paytm वॉलेट में आप क्लिक करते हो और आप उसमें Paytm वॉलेट में पैसे ऐड कर सकते हैं, हजार रुपए, दो हजार, दस हजार, जितना भी चाहो, जैसे भी चाहो आप पेमेंट करके अपने वॉलेट में स्टोर कर सकते हैं। और एक बार वॉलेट में आपके पैसे आ गया, फिर जैसे चाहे आप उसको खर्च कर सकते हो। मान लो आपने दस हजार डाल दिया Paytm वॉलेट में, उसके बाद किसी को आप सौ रुपए दे रहे हो, किसी को दस रुपए दे रहे हो, किसी को पांच सौ दे रहे हो, वो आप कर सकते हो ना। तो यही होता है प्रीपेड Prepaid Payment इंस्ट्रूमेंट। या फिर इसका एक और एग्जांपल मैं बताता हूं। कई बार आपने देखा होगा कुछ शॉप्स वगैरह होते हैं, जैसे शॉपर स्टॉप हो गया, कोई और कोई और शॉप होता है जहां पे वो लोग कार्ड इशू करते हैं। तो आप उसको क्या करते हो, भैया एक काम करो, दस हजार मैं आपको पेमेंट कर रहा हूं, इसका आप एक गिफ्ट कार्ड बना कर दे दो, और आप किसी को वो गिफ्ट दे सकते हैं वो कार्ड। वो पर्सन क्या करेगा, जो आपका दोस्त है जिसको आपने गिफ्ट किया है, वो उस दुकान पर जाएगा और उसको खर्च कर पाएगा। तो Prepaid Payment इंस्ट्रूमेंट बेसिकली एक तरह का वॉलेट, जैसे Paytm वॉलेट और या फिर PhonePe वॉलेट हो गया, आप में से बहुत से लोग यूज करते होंगे। तो PhonePe वॉलेट में आप पैसा पहले डाल देते हैं और फिर उसके हिसाब से वो खर्च करते हैं। तो बेसिकली अब क्या है, यहां पर समझने की जरूरत है कि नॉर्मली अब क्या होता है, जैसे आप UPI ट्रांजैक्शंस करते थे, तो UPI जो अब आप ट्रांजैक्शन करते थे वो कैसे करते थे। आप मान लीजिए किसी शॉप पर गए, ठीक है, और उसका वहां पर क्यूआर कोड रखा हुआ है, हम सबको पता है ना ये क्यूआर कोड जैसा बना होता है वहां पर, और आपको क्या करना होता है, मोबाइल से स्कैन, मतलब कि आपने देखा होगा ना ये जी पे हो गया, PhonePe हो गया, Paytm हो गया, ये सब क्या करते हैं, UPI की सुविधा प्रोवाइड करते हैं। जैसे भीम ऐप हो गया, तो भीम ऐप आपने खोला और यहां पर उसका जो क्यूआर कोड है उसको स्कैन किया। मान लीजिए आपने पचास रुपए का कोई सामान खरीदा, ठीक है, आपने क्यूआर कोड स्कैन किया और पचास रुपए आपने पेमेंट किया। तो जब आप पेमेंट करते हो UPI से, तो आप यूजुअली कैसे करते हो, आप अपने बैंक खाते से, मान लीजिए आपका बैंक है एक्सिस बैंक, ठीक है, और जो जो मर्चेंट है उसका बैंक है मान लो एसबीआई, ठीक है, तो यहां पर आप अपने एक्सिस बैंक से पचास रुपए का ट्रांजैक्शन एसबीआई, मतलब जो मर्चेंट है, जो शॉपकीपर है, उसके खाते में आप भेज देते हो, ठीक है। वैसे ही आप अपने दोस्त को अगर पैसा भेजते हो तो क्या करते हो, तो आप अपना UPI एड्रेस, दोस्त का UPI एड्रेस डालते हैं और उसको जो भी हजार रुपए, दो हजार, पांच हजार वो आप सेंड कर देते हैं। तो यहां पर क्या होता है, ये तो बैंक अकाउंट से दूसरे के बैंक अकाउंट में चला गया। एक तो ये होता है। देखो यहां पर जब आप अपने बैंक अकाउंट से दूसरे के बैंक अकाउंट भेजते हो पैसा UPI के माध्यम से, उस पे कोई चार्ज नहीं है। लेकिन मान लीजिए आपके वॉलेट में पैसा रखा हुआ है, ये वॉलेट आप देख रहे हो ना, Paytm वॉलेट, ये पैसा Paytm वॉलेट में रखा हुआ है, प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट में रखा हुआ है, और फिर आप किसी के अकाउंट में पैसा भेज रहे हो। आप शॉपकीपर के पास गए, आपको पचास रुपए भेजना है, ठीक है, आप पचास नहीं, चलो, क्योंकि यहां पर क्या है ना, दो हजार के ऊपर ट्रांजैक्शन पर है। मान लीजिए आपने पांच हजार का ट्रांजैक्शन किया या फिर दस हजार का मान लो ट्रांजैक्शन किया, ठीक है, तो अब क्या होगा कि आपके Paytm में दस हजार, Paytm वॉलेट के अंदर दस हजार रुपए पड़े हुए हैं, ठीक है, तो ये दस हजार आपने किसको भेजा, शॉपकीपर को दे दिया, तो ये दो हजार से ऊपर का ट्रांजैक्शन हो गया। तो ये दस हजार के ट्रांजैक्शन पर आपका 1.1% फी चार्ज किया जाएगा, ठीक है। आप ध्यान से समझना, आपको नहीं किया जाएगा, कस्टमर को नहीं किया जाएगा, मैं आपको आगे बताता हूं। लेकिन दस हजार का 1.1% कितना होता है, आ, ये मेरे ख्याल से एक सौ दस रुपए हुआ ना, हाँ, तो एक सौ दस रुपए एक्स्ट्रा चार्ज किया जाएगा। लेकिन ध्यान रखना है आपको, ये आपको चार्ज नहीं किया जाएगा, कस्टमर को नहीं किया जाएगा। आपने तो क्या है, सिंपली अपने Paytm वॉलेट से दस हजार का ट्रांजैक्शन अपने जो मर्चेंट है जिससे आपने शॉपकीपर को जिससे खरीदा है उसके UPI के थ्रू आपने पेमेंट कर दिया, अपने वॉलेट से किया, अपने बैंक अकाउंट से नहीं किया, ठीक है, उस केस में ये चार्ज लग रहा है। तो ये जो एक सौ दस रुपए मैंने आपको बोला ट्रांजैक्शन फी, ये किसके ऊपर चार्ज किया जाएगा? ये बेसिकली चार्ज होगा मर्चेंट साइड के ऊपर। अब फॉर एग्जांपल, यहीं पर एग्जांपल हम ले लेते हैं। मान लीजिए आपके Paytm वॉलेट के अंदर, Paytm वॉलेट, ठीक है, Paytm वॉलेट के अंदर मान लो आपका दस हजार पड़ा था, आपने दस हजार रुपए UPI के माध्यम से किसको दे दिया, किसी शॉपकीपर को दे दिया, एबीसी ये शॉप का नाम है, ठीक है। तो अब क्या होगा कि शॉपकीपर के पास कितना आ गया, दस हजार रुपए आ गया। अब दस हजार का वन पॉइंट वन परसेंट क्या होता है, दस हजार का वन पॉइंट वन परसेंट होता है एक सौ दस रुपए। तो शॉपकीपर को क्या करना होगा, ये जो मर्चेंट है इसको क्या करना होगा, ये एक सौ दस रुपए Paytm वालों को देना होगा। आ रहा है समझ में? Paytm वालों को देना होगा। क्यों देना होगा? क्योंकि Paytm ने इस वॉलेट से दस हजार रुपए उस मर्चेंट के खाते में भेज दिया। ये कुछ वैसा ही है जैसे आपने देखा होगा ना, क्रेडिट कार्ड कई बार आप स्वाइप करते हो तो शॉपकीपर कहता है देखो इसके ऊपर दो परसेंट चार्ज लगेगा या फिर ढाई परसेंट, तीन परसेंट हम एक्स्ट्रा चार्ज करेंगे, होता है ना कई बार। तो वही चीज है यहां पर, अगर आप उस, उस मर्चेंट के अपने बैंक अकाउंट से डायरेक्टली उसके बैंक अकाउंट में पैसा भेजोगे कोई चार्ज नहीं है, लेकिन अगर आप प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट से, अगर आप वॉलेट से पैसा भेज रहे हो उसके UPI में, तो ही उसके ऊपर यहां पर चार्ज लग रहा है। अब देखो प्रॉब्लम क्या है इसमें, प्रॉब्लम यह है कि मान लो आपको तो कस्टमर को तो डायरेक्ट कोई चार्ज नहीं लग रहा है, यहां पर चार्ज लग रहा है मर्चेंट के ऊपर। तो मर्चेंट हो सकता है आपसे, ये जो शॉप है एबीसी, वो आपको बोल दे कि भैया अगर आप वॉलेट से पैसा भेजोगे तो हम आपको एक सौ, सौ रुपए आपको एक्स्ट्रा देना होगा। तो अल्टीमेटली बर्डन किसके ऊपर आ गया, ये कस्टमर के ऊपर आ गया ना। कई बार सरकार कह देती है, जैसे क्रेडिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड के ऊपर कस्टमर को चार्ज नहीं लगता है, लेकिन जो शॉपकीपर होता है वो कहता है कि देखिए अगर आप क्रेडिट कार्ड से स्वाइप करो तो आपको फिर यहां पर एक्स्ट्रा पेमेंट करना होगा, एक्स्ट्रा चार्ज करना होगा। तो यही है पूरा मामला। तो क्या हुआ कि जब से कल से ये पूरी खबर आ रही थी, इसको लेकर एकदम अफरा तफरी मच गई कि क्या जितने भी UPI ट्रांजैक्शंस हैं सभी के ऊपर चार्ज लग रहा है। जी नहीं, NPCI ने इसको लेकर पूरा जो है एक डिटेल में क्लैरिफिकेशन भी दिया और कहा कि जो नॉर्मल आप UPI ट्रांजैक्शन करते हो, अपने दोस्त को भेजते हो, किसी को भी बैंक खाते से डायरेक्ट किसी के बैंक खाते में भेजते हैं, कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। ठीक है, ध्यान से, और फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, अगर आप प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट से, जो वॉलेट वगैरह हो गया, उससे अगर आप UPI का ट्रांजैक्शन कर रहे हो, किसी और को भेज रहे हो किसी के खाते में, तो ही यहां पर जो एक्स्ट्रा चार्ज है ये 1.1% का वो लग रहा है। और Paytm ने भी इसको लेकर सफाई दी कि देखिए यहां पर Paytm जो है कोई भी प्रकार का आपको चार्ज नहीं लगाएगा, कस्टमर के ऊपर कोई चार्ज नहीं आएगा। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि हो सकता है कि जो शॉपकीपर है वो आपको बोल दे कि भैया हाँ हाँ हमें तो चार्ज लग रहा है ना, तो आप हमें पेमेंट यहां पर कर दो। फिर इसके साथ साथ एक और चीज मैं बता दूं, यहां पर क्या होता है ना कि कई बार आप वैसे Paytm वॉलेट ही है मान लो, फिर से मैं लेके आता हूं, ये Paytm वॉलेट है, तो आपको क्या करना होता है, आपको आपको यहां पर पैसा भरना होता है Paytm वॉलेट के अंदर कि मान लो आपको चाहिए पांच हजार रुपए, ठीक है, Paytm वॉलेट में, तो आप क्या करोगे, आप UPI के माध्यम से आप क्या करते हो, मान लो एक्सिस का एग्जांपल ले लो, एक्सिस बैंक है आपका, ठीक है, तो आप अपने एक्सिस बैंक के खाते से UPI के थ्रू अपने Paytm वॉलेट में 5000 डालोगे। तो यहां पर अब ये बोला गया है कि ये जो होगा ना, इसके लिए 0.15% का चार्ज लगेगा। कौन देगा ये चार्ज? ये चार्ज देगा Paytm देगा एक्सिस बैंक को। आई होप कि आप ये भी समझ पा रहे होगे, क्योंकि एक्सिस बैंक, अब ये सारी चीजें क्यों हो रही हैं आप खुद सोचो। ये सारी चीजें इसलिए हो रही हैं क्योंकि ये प्रोसेसिंग लग रहा है ना, Paytm वॉलेट से पैसा मर्चेंट के थ्रू एकदम अलग अलग प्रोसेस में जाना, ऑथराइज होना ट्रांजैक्शन, तो ये सारी चीजों की वजह से ये जो पूरा लंबा प्रक्रिया है उसमें ऑब्वियस सी बात है कुछ खर्च होता है पैसा, इसी के लिए यहां पर यह किया जा रहा है। और साथ ही साथ कई बार बैंक लॉस में आ जाते हैं, क्योंकि मैं आपको बता दूं UPI का जो जो भी ट्रांजैक्शन आज के डेट में होता है हमें लगता है फ्री है, लेकिन एक्चुअल में फ्री नहीं है। यहां पर क्या होता है कि जब भी आप मान लो एक्सिस बैंक से आप पैसा भेज रहे हो एसबीआई के अंदर, तो इस ट्रांजैक्शन के लिए एसबीआई कुछ पैसा एक्सिस बैंक को भरती है ट्रांजैक्शन के लिए। आ रहा है समझ में? तो ये UPI का ट्रांजैक्शन लगता है, इसकी वजह से बैंकों को काफी लॉस वगैरह होता है। तो आरबीआई ने इसी को थोड़ा सा लॉस कम करने के लिए ये वाला स्टेप लिया है। और यहां पर एक चीज और मैं आपको बता दूं, ये सारी चीजें स्टार्ट हो रही हैं 1 April से और इसको फिर से रिव्यू किया जाएगा थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक, ठीक है। थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक फिर से आरबी जो जो NPCI है उसको रिव्यू करेगी। अल्टीमेट डिसीजन क्या है कि आरबीआई का होने वाला है, क्योंकि ये सारी चीजें आरबीआई के अंडर में सब कुछ आ जाती हैं। तो देखते हैं आगे क्या होता है, बट आई होप कि इस वीडियो से आपको एकदम फुल क्लैरिफिकेशन मिल गया होगा कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। और जाने से पहले, क्योंकि हम बैंक्स की बात करें, क्या बता सकते हो बैंकिंग के टर्मिनोलॉजी में पीसीआर को, को क्या कहते हैं, व्हाट इज पीसीआर? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूं, वहां पर जाकर आप प्ले कर सकते हैं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था यूपीएससी की तैयारी के लिए जो भी बैच आपको अवेल करना है दोस्तों, इस समय ये सेल लाइव है, क्लासेस स्टार्ट हो चुके हैं, आपके पास मौका है। Just use the code Ankit live to get maximum discount and I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you.
Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।